नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है भोजपुरी एक्ट्रेस आकांक्षा दुबे को लेकर। दरअसल भोजपुरी एक्ट्रेस आकांक्षा दुबे ने सुसाइड कर लिया है।
ये होटल सोमेंद्र है, थाना सारनाथ। यहाँ पे हमें सूचना मिली कि एक महिला ने यहाँ पे रूम नंबर 105 में फांसी लगा ली और सभी लोग यहाँ पहुँचे तो सभी साक्ष्य संकलित किए गए यहाँ से। प्रथम दृष्टया मामला जो है आत्महत्या का ही प्रतीत होता है। आकांक्षा दुबे यहाँ पे रुकी हुई थी, जो भोजपुरी फिल्मों में काम कर और मूल रूप से चौरी भदोही के रहने वाली हैं। काफ़ी समय से महाराष्ट्र में इनका परिवार रहता है। कोई सुसाइड नोट बरामद अभी नहीं। ये 22 तारीख की रात में यहाँ पर आई थी और उनकी कोई यहाँ पे फिल्म की शूटिंग चल रही थी।
यह घटना सारनाथ थाना क्षेत्र के बुद्धा सिटी कॉलोनी की है। दरअसल सारनाथ थाना क्षेत्र के बुद्धा सिटी कॉलोनी में स्थित होटल सुमेंद्र रेसिडेंसी में एक्ट्रेस आकांक्षा दुबे ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर लिया है। बात करें आकांक्षा दुबे के बारे में तो आकांक्षा भदोही जनपद के चौरी थाना क्षेत्र के परसीपुरी की निवासी थी। आकांक्षा दुबे बहुत कम समय में भोजपुरी इंडस्ट्री का एक जाना माना चेहरा बन चुकी थी, जिन्होंने भोजपुरी के फिल्म वीरों के वीर और कसम पैदा करने वाले टू जैसी फिल्मों में भी काम किया है। बता दें कि आकांक्षा तीन साल की उम्र में ही पेरेंट्स के साथ मुंबई शिफ्ट हो गई थी। उनके पेरेंट्स उन्हें आईपीएस अफसर बनाना चाहते थे, लेकिन आकांक्षा का मन डांस और एक्टिंग की तरफ ज़्यादा था। अपने इसी पैशन को फॉलो करने के बाद उन्होंने फिल्मी दुनिया में कदम रखा। मुंबई में पढ़ाई खत्म करने के बाद आकांक्षा ने अपना करियर फिल्मों में शुरू किया था। उन्होंने बताया था कि उनकी दोस्त पुष्पांजलि पांडे ने फिल्मी करियर में उनकी काफ़ी मदद की है। एक्ट्रेस ने कम समय में अच्छा ऑडियंस रिटेंशन पाने के बावजूद इतना बड़ा कदम क्यों उठाया, इस बारे में अभी कोई भी जानकारी पता नहीं चली है। इस खबर के आने के बाद से भोजपुरी इंडस्ट्री में शोक की लहर दौड़ उठी है। साथ ही कई लोगों को इस खबर के बाद एक बड़ा झटका भी लगा है। आपको बताते चले कि आकांक्षा ने 17 साल की उम्र में भोजपुरी सिनेमा में कदम रखा था। यहाँ उन्होंने डायरेक्टर आशीष तिवारी के साथ कुछ फिल्मों में काम करना शुरू किया, मगर उन्हें कई बार रिजेक्शन का सामना भी करना पड़ा था। बताया जा रहा है कि साल 2018 में आकांक्षा डिप्रेशन में चली गई थी, जिसके बाद उन्होंने फिल्मी पर्दे से दूरी बना ली। एक्ट्रेस आकांक्षा दुबे मूल रूप से विंध्याचल की रहने वाली हैं, जिनकी उम्र फिलहाल 25 वर्ष बताई जा रही है।